मैं सौरा गुप्ता आज मैं आज के वीडियो में बताने जा रहा हूं कि आप अपने किसी भी मोबाइल में किसी भी एंडुराइट फोन में मल्टी विंडो कैसे यूज कर सकते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा आपको आपका मोबाइल सबसे पहला रूटेट होना चाहिए और एक कस्टम रिकवरी इंस्टॉल्ड होने चाहिए जा तो CWM हो या TWRP कि आपको क्या करना है सबसे पहले एक फाइल को flash करना होगा customer recovery में जाके वो फाइल आप download कर सकते हो मेरे खुद के बनाई app से उस app को download करने के लिए आपको क्या करना होगा प्लेयर स्टोर में जाके आपको सर्च करना होगा चित्थी को क्या करना आपको इंस्टॉल कर लेना है चित्थी इंस्टॉल करने के बाद आपको सर्च बटन में सर्च करना होगा के थ्री नोट ल, ए, न, ओ, व, लिनोवो के थ्री नोट लिनोवो आप जैसे ही खोलोगे आप यहां देख सकते हो, आप आपको कुछ फाइल मिलेगे पहला फाइल आपको क्या डॉलोड करना एक्सपोष्ट वर्जन 87 HDK 23 और सबसे लाश्ट में जो एक है एक्सपोष्ट इंस्टॉलर आपको क्या करना है एक्सपोष्ट 87 जीप फाइल को आपको सिर्फ फिफ फ्लेश कर देना है रिकवरी में जाके मैं उसको इपता देता हूं कैसे फ्लेश होती है मॉmaile को क्या करना होreno आप पहले स्विच आफ करके आपको क्या करना आपकर रिकवरी मोड में जाना है जैसे मेरे पास Leet V का मोबाइल है, इसमें recovery mode, volume up button और power button एक साथ दबाने से होता है अब देख सकते हो, यहां Leet V को recovery खुल गया है इसमें मैंने TWR पे recovery flash किया हूँ बस खुल जागा आपको क्या करना है, install button दबा के, आपको वही exposed version 87 SDK 23 को flash कर देना है यहां पर आके, आप यहां क्यार होगे, ऐसे flash कर दो के, मैंने इसे पहले ही flash कर चुका हूँ flash करने के बाद, आपको क्या करना है, wipe में जाके, advance wipe में, सिर्फ dalvik catch और catch को clear कर देना है याद रखे, आप system ना select करें, ना data, ना internet storage, सब चीज़ करने के बाद, आपका phone reboot हो जाए जब आप recovery flash कर लो, उसके बाद आपको क्या करना है, वही जो आपने download किया था, expose का file, उसे आपको क्या कर लो, install कर लो, K3 note, और यह एक्सपल इंस्टॉलर रहे है, इसको download करके, जब download हो जाए, तीसा आप क्या कर लो, install कर लो, इंस्टॉलर रहे हैं, इसको आप open करोगे, आप देख सकते हो, यहां लिख रहे है, exposed framework version 87 is active, अगर आपका यह active ना लिखता हो, अगर यह active ना लिखता हो, यहां पर version 87 है, इस बटन को आप दबा के, आपर से install कर दो, और mobile को reboot कर दो, आपका फिर यह active हो जाएगा, इसके बाद क्या करना है, आपको यहां से download करना है, एक module को, model सेर्च करने के लिए, आपको क्या लिखना होगा, M-U-L-D-I-W-I-N-D-O-W, multi window, multi window download करने के बाद, आपको दिख रहा होगा, S-K-Y-O-L-I-N helper, एक file में लेगा, यहां सब क्रेटर लोगे, इसको download करके install कर लो, जब download हो जाए, इसे open करना है, इसमें आपको क्या करना होगा, यहां पर से add app करना होगा, और, sorry, add app करके, यहां से select all करके confirm कर दो, confirm करने के बाद, आप क्या करना है यहां पर, इसको modules में जाकर, आपको इसको क्या करना होगा, activate करना होगा, अक्टीवेट को कंफर्म करने के लिए आपको फोन को एक बाद रिबूट करना होगा है जिसमें रिबूट कर रहा हूं कि ग्रैंट करते हैं जब रीबूट हो जाए अब आप देख सकते हो यहाँ पर आप मल्डे टास्के आप आप देख सकते हो यहाँ आप मेल टू विंडो स्टार्ट हो चुका है जैसे यह मैसेज़ेस खोला मैंने उसके आद मैंने कुद की एप चीठी खोला लोडिंग नोट नेट सब्सक्राइब देख सकते हो इसको भी चला सकते है इसको भी चला सकते है आप साथ में चाहे तो इसके बाद यूट्यूब भी खोल सकते हो देख सकते हैं यूट्यूब भी मल्टी विंटो में खुल चुका है आप यहां पर से इस स्टेटेस बार को अगर आपको पसंद नहीं तो यहां से हाइड भी कर सकते हो और किसी भी आपको डालेक्ट लोज करके आप कोई भी याप मल्टी विंटो में चला सकते हो थैंक्स बढ़े आपे विडियो जोग देए